Good evening you all. So आज हम लोग पढ़ेंगे, द टॉपिक रहेगा women and children. सो हम लोग पढ़ रहे थे मार्जिनलाइज ग्रुप पर, ठीक है। सो, यहाँ पर मार्जिनलाइज ग्रुप जो होते हैं, जो पावरलेस, डोमिनेटेड, डिस्क्रिमिनेटेड और जिनका सोसाइटी में कोई रोल नहीं रहता है, ठीक है, डिसीजन मेकिंग में कोई रोल नहीं रहता है और सोसाइटी से जनरली इन लोगों को एक्सक्लूड करते, सोसाइटी का लोग इन लोगों किसी भी फंक्शन से लेकर किसी भी चीज़ में इंक्लूड नहीं करते। इस तरह का पावरलेस लोग जो होता है, डोमिनेटेड, डिस्क्रिमिनेटेड लोग जो होता है, वो होते हैं आपका मार्जिनलाइज ग्रुप। तो वो थे आपका शेड्यूल ट्राइब थे जिसको आदिवासी कहते हैं, और शेड्यूल कास्ट थे जो हिंदू रिलीजन का अकॉर्डिंग कास्ट का हायरार्की में छोटा जात होते, लोअर रैंक रहता है, ठीक है, छोटा जात का लोग, वो लोग भी मार्जिनलाइज है। और इसी तरह से women एंड चिल्ड्रेन भी मार्जिनलाइज ग्रुप है। तो women एंड चिल्ड्रेन का अगर हम लोग बात करेंगे तो सब समय ऐसा नहीं था। Women एंड चिल्ड्रेन का कंडीशन, चिल्ड्रेन का तो बात छोड़ते हैं, women का जो कंडीशन जो है सब समय ऐसा नहीं था। वैदिक एज से पहले, वैदिक एज जनरली हाँ, हम लोग हिस्ट्री में टू पार्ट में इसको डिवाइड करते हैं, तो early Vedic age and later Vedic age बोल करके। तो यहाँ पर तो इसका बारे में डिटेल में डिस्कशन करना अभी ज़रूरी है नहीं, ये तो सिक्स सेवन में ही जनरली पढ़ते हैं। तो फिफ्टीन हंड्रेड से लेकर के one thousand B C before Christ है, ठीक है, तब तक अर्ली वैदिक एज, और फिर वन थाउजेंड से सिक्स थाउजेंड बी सी तक लेटर वैदिक एज कहते थे। तो यहाँ पर जो वैदिक एज जो है, लेटर वैदिक एज में ही women का कंडीशन India में यहाँ पर डिट्रोएट होने लगे। That means इन लोगों का कंडीशन खराब होने लगे, मतलब खराब करवा दिया गया। वैदिक एज से पहले अगर इंडियन सोसाइटी में देखेंगे तो वहाँ मोनोगैमी था, पॉलीगैमी सिस्टम नहीं था, मतलब पुरुष जो है एक ही शादी कर सकते थे और साथ साथ women का इम्पोर्टेंट रोल होता था घर में भी, और बहुत सारा ऐसा रिलीजियस फेस्टिवल्स वगैरह, सेरेमनीज वगैरह होता था, विदाउट women नहीं होता था। That means women का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल रहा करता था और women घर पर कन्फाइंड नहीं होते थे। जबकि अभी का प्रेजेंट सोसाइटी में भी देखेंगे, बहुत सारा हिंदू सोसाइटी में अगर महिलाओं को देखेंगे वो लोग अपना चेहरा को ढक लेते हैं और जनरली होगा कि अपना हस्बैंड का ब्रदर को चेहरा नहीं दिखाएँगे, तो इसी में ये लोग अपना रिस्पेक्ट समझते हैं। और ज़्यादातर महिलाओं को घर से बाहर का काम करने के लिए अलाउ नहीं है, क्योंकि लोग समझते हैं कि महिलाओं को चार दीवारों के अंदर ही रहना होगा और वहीं खाना पकाना, बच्चों को देखना, बर्तन धोना, इतना ही काम करना चाहिए। इस तरह का सोच अभी भी हम लोगों का दिमाग से हटे नहीं है, ठीक है। और जबकि हम वैदिक एज से पहले का अगर बात करेंगे, उस समय का India का बात करेंगे, ये सारा चीज़ नहीं था। बहुत सारा रिलीजियस फंक्शन भी विदाउट women इनवैलिड माना जाता था। तो women का इम्पोर्टेंट रोल था सोसाइटी में, women का इम्पोर्टेंट रोल था घर में, women का इम्पोर्टेंट रोल था रिलीजियस फेस्टिवल्स परफॉर्मेंस वगैरह में, रिलीजियस एक्टिविटीज़ वगैरह में भी। हाँ, बहुत सारा हद तक देखेंगे तो ब्राह्मण्स लोग जो है India में यही कहते हैं, ये लोग आर्यंस लोग हैं और ये लोग India में हिंदुकुश माउंटेन जो India का नॉर्थ में वहाँ से होते हुए India में आए थे और बाद में जा कर के इन्हीं लोगों का टाइम में India में वेदास वगैरह को कंपोज करने का काम भी हुआ है। और इन्हीं लोगों ने जो हिंदू रिलीजन में इस तरह का डोमिनेशन बनाया कि यहाँ हिंदू रिलीजन जो है एक पर्टिकुलर कम्युनिटी ब्राह्मण लोगों का रिलीजन जैसा ये लोगों ने बनाया और यही लोगों ने जात सिस्टम भी क्रिएट करने का काम भी बाद में किए है। ओके, प्रेजेंट डे में देखेंगे women को बहुत सारा ऐसा जो गॉडेस है, जैसे कि आपका दुर्गा माता होंगे, ठीक है, काली माता होंगे, बहुत सारा ऐसा है कि हम लोग एक महिलाओं को मदर का रूप में वर्शिप करते हैं। तो बहुत सारा ऐसा गॉड है जिनको हम लोग यहाँ पर women गॉड का रूप में मानते और जब रियलिटी में आते, रियलिटी में देखेंगे तो क्या women को हम उसी तरह का स्टेटस देते हैं सोसाइटी में, जो रिस्पेक्ट हम एक रिलीजन के रूप में एक दिखाने के लिए हम लोग रिलीजन में जिस रिस्पेक्ट देते हुए women को, जैसे कि दुर्गा माता कहते हैं, काली माता कहते, लक्ष्मी माता कहते, सीता माता कहते, क्या हम लोग women को वही दर्जा देते हैं रियल लाइफ में? वाकई में नहीं देते हैं। Women का कंडीशन पैथेटिक है इंडियन सोसाइटी में। India का ही बात हम क्यों करें, दुनिया का जितना भी डेवलप कंट्रीज का भी अगर बात करेंगे, women का कंडीशन ऐसा आपका अच्छा नहीं है, ठीक है। जबकि बहुत सारे रिलीजियस टेक्स्ट को अगर पढ़ेंगे तो रिलीजियस टेक्स्ट ही है उसका सोर्स। कहते हैं two women equals to one man, ऐसा चीज़ लिखा होगा कुरान में भी, ठीक है। बाइबल भी लिखते होंगे कि women को सबमिसिव रहना है, मेल का डोमिनेशन में रहना है, हस्बैंड को डोमिनेशन में रहना है, उनका आदेश सुनना है, ठीक है। और आप जब हिंदू रिलीजन का बात करेंगे तो हिंदू रिलीजन में भी जो श्री राम भगवान ने जो सीता माता का अग्नि परीक्षा लिए थे, ये सारा चीज़ यहाँ पर यही शो करते हैं कि रिलीजन जो है ये जड़ है। किसी भी women का अगर डोमिनेशन होता है किसी भी सोसाइटी में, चाहे क्रिश्चियन सोसाइटी हो, चाहे हिंदू सोसाइटी हो, चाहे मुस्लिम सोसाइटी हो, किसी भी सोसाइटी में अगर women का डोमिनेशन होता है तो उसका जड़ कुछ हद तक रिलीजन है, क्योंकि रिलीजन ने लोगों को इस कदर मेल डोमिनेंट सोसाइटी क्रिएट करने का काम किया कि women यहाँ पर डोमिनेटेड ही रहा और women को हम लोग इंफीरियर ही सोचते रहे, हम लोग उससे इंटेलेक्चुअली वीक, फिजिकली वीक हम लोग समझते रहे और एकमात्र खिलौना का वस्तु समझ करके women को रखा गया है। ठीक है, तो अगर ऐसा कंडीशन है तो रिफॉर्म तो आना था। तो राजा राम मोहन रॉय, जैसे कि हम लोगों ने हिस्ट्री में पढ़े होंगे कि सती सिस्टम 1829 में जब एबोलिश किया गया था, सती सिस्टम को इलीगल डिक्लेयर किए थे, तो राजा राम मोहन रॉय जो वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते थे, एक सोशल रिफॉर्मर थे, इनका बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल रहा है। और इन्हीं का रिक्वेस्ट में जो उस समय का governor general Lord William Bentinck ने सती को इलीगल डिक्लेयर किए थे 1829 में। और ईश्वर चंद्र विद्यासागर का रोल हम लोगों ने वहाँ पर पढ़े हैं जब child sorry widow remarriage act pass हुआ था 1856 में, तब हम लोग देख रहे थे ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने बहुत सारा हिंदू शास्त्र को स्टडी करने के बाद इन्होंने ये प्रूफ करके दिए थे कि किसी भी हिंदू शास्त्र में ये लिखा नहीं है कि विडो जो है रीमैरी नहीं कर सकते हैं, तो विडो का ये राइट बनता है कि वो भी रीमैरी कर सके। ठीक है, तो इसीलिए तो बाद में जाकर के 1856 में विडो रीमैरिज एक्ट पास हुआ। और ऐसे बहुत सारे सोशल रिफॉर्मर्स हैं, तो जिन लोगों का कंट्रीब्यूशन के कारण, जिन लोगों का इफोर्ट के कारण बहुत सारा रिफॉर्म वगैरह आए women का कंडीशन में। और प्रेजेंट में भी देखेंगे 1992 में national commission for women, national commission for women setup हुआ है India में, जो न्यू दिल्ली में है इसका हेडक्वार्टर। 1992 में national commission for women setup हुआ है और इसका मकसद जो है women का वेलफेयर, ठीक है, women का सेफगार्ड करना, उसको प्रोटेक्ट करना, उसका राइट के लिए लड़ना। ठीक है, तो नेशनल कमीशन फॉर women 1992 में सेटअप हुआ है। तो अभी भी कहीं पर भी आपको ऐसा लगता है कि women का अगेंस्ट में, चाहे डोमेस्टिक वायलेंस हो, तो इसी तरह से कोई भी लॉ women का अगेंस्ट में है, आपको ऐसा लगता है, तो नेशनल कमीशन फॉर women का एक वेबसाइट है, आप नेट में सर्च करके देख सकते हो, नेशनल कमीशन फॉर women. तो वहाँ पर एक वेबसाइट है, वहाँ पोर्टल है, वहाँ पर आप कंप्लेन डाल सकते हो। वेबसाइट है N national N C W A double P dot N I C dot in बोल करके दिया होगा। आप सर्च करोगे तो वहाँ पर निकल, वहाँ पर मिलेगा आपका कि डायरेक्ट कंप्लेन भी आप लोग फाइल कर सकते हो, ठीक है। और इसका प्रेजेंट में इसका जो प्रेसिडेंट होंगे, इसका जो चेयरपर्सन जो होंगे, रेखा रेखा कुछ है, ठीक है। तो जो भी हो, तो नेशनल कमीशन फॉर women जो है ये women को राइट के लिए ही ये फाइट करती है, ठीक। और जितना भी लॉज वगैरह पास कर रहे हैं, चाहे असेंबली में हो चाहे पार्लियामेंट में हो, तो उसको भी ये देखने का काम करते हैं क्या वो लॉ women के अगेंस्ट में तो नहीं है, कौन सा लॉ women का फेवर में काम कर रहा है ये भी देखते हैं। और women के अगेंस्ट में जितना भी सोसाइटी में एविल्स वगैरह हो रहा है और डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, उसके अगेंस्ट में भी नेशनल कमीशन फॉर women काम करते हैं। और इसको महिला आयोग बोल करके पटना में भी आप देखेंगे तो ये बेली रोड का आसपास इसका ऑफिस वहाँ पर भी है, ठीक है। सो इस तरह से आप लोग नेशनल कमीशन फॉर women का ऐप में जा कर के आप लोग भी इस तरह से कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं और वो एक्शन लेगा। हाँ, मोस्टली women एंड चिल्ड्रन को देखेंगे डोमेस्टिक वायलेंस से तो women तो अक्सर यहाँ पर सफ़र कर ही रहा है। डोमेस्टिक वायलेंस होता है, कभी डाउरी को लेकर के, दहेज को लेकर के, कहीं किसी का जला दिया जाता है, मार दिया जाता है, पीटा जाता है, ठीक है, उन पर टॉर्चर करते हैं, मेंटल टॉर्चर होता है, फिजिकल टॉर्चर होते हैं, ठीक है। और इसी तरह से women जो होता है सेक्सुअली भी टॉर्चर होते हैं, घर में भी होता है, घर का फैमिली का मेंबर से भी होता है, सराउंडिंग्स में भी होता है, ठीक। और एडुकेशन भी इन लोगों को, जैसे एक घर में एक बच्चा होगा और एक बच्ची होंगे, बच्चे को अच्छे स्कूल में भेजते होंगे, बच्ची को नहीं भेजते होंगे, तो ये एडुकेशन भी जो फीमेल को जो है जनरली गुड एडुकेशन नहीं दिया जाता है, क्योंकि सोसाइटी ये सोचते, लोगों का दिमाग में ये, ये एक इस तरह का जो बीज जो भरा हुआ है कि लोग सोचते हैं कि महिला को तो शादी करके भेजना है, उसको तो दहेज देना है, तो पढ़ा करके खर्चा क्यों करेंगे, वो खर्चा तो उनको दहेज में देंगे। तो इस तरह का सोच सोसाइटी में है। तो इसीलिए women जो है डोमेस्टिक वायलेंस भी फेस कर रहा है और मेल नरिश्ड भी है। इन लोगों को जो नरिशमेंट जो होता है ये भी सही ढंग से नहीं मिलता है, बैलेंस डाइट नहीं मिलता है जो मेल चाइल्ड को मिलता होगा सुबह सुबह दूध, हॉर्लिक्स, बहुत सारा चीज़। अगर वही लड़की होगा तो घर में अगर लड़की एक जन्म भी लेते हैं तो उतना लोग धूमधाम से उसके लिए सेलिब्रेट भी तो करता कहाँ है, क्योंकि लोग अगर घर में अगर कोई एक लड़की का जन्म होता है तो लोग नाराज़ भी हो जाते हैं। तो इस तरह से women लोग को अगर सोसाइटी में देखेंगे तो women लोग डोमिनेटेड है ही, डिस्क्रिमिनेटेड है ही, पावरलेस है ही। तो women भी इंडियन सोसाइटी में ये एक मार्जिनलाइज ग्रुप है और चिल्ड्रेन भी होता है बहुत हद तक। जैसे कि आप देखोगे बिहार में नीतीश गवर्नमेंट ने दारू को बंद कर दिया है कि नहीं, अल्कोहल को पूरी तरह से बैन किया है। तो जब अल्कोहल यहाँ चलता था तो जनरली क्या करते थे, दारू पीने वाले का पास पैसा कहीं से भी आ ही जाता था, दारू पीते थे, चाहे घर में उनका बच्चे के लिए खाने के लिए कुछ हो या ना हो, किंतु दारू पीने के लिए पैसा आ जाता था। तो बच्चा भूखा रहता था, बच्चे नंगा रहता था, उनको बैलेंस डाइट नहीं मिलता था। तो एडल्ट जो है वो तो अपना पेट कैसे भी हो अपना भर लेते हैं, अपना जो भी इंटरेस्ट है उसका पूरे कर ही लेते हैं। किंतु छोटे बच्चे को अगर नहीं देखेंगे तो उनका कंडीशन क्या होगा। तो जनरली चिल्ड्रेन लोग भी गरीब घर में ये एक मार्जिनलाइज का तरह ही रहते हैं। और ओल्ड एजेड पीपल भी, ओल्ड एजेड पीपल भी अक्सर मार्जिनलाइज ही रहते हैं, क्योंकि कौन सुनता है ओल्ड एजेड पीपल का। और इस छोड़ो ना बुड्ढा का बात, और छोड़ो ना बुड्ढी का बात, ऐसे कहते हैं सोसाइटी का लोग। That means कौन सुनता है बूढ़ा आदमी का बात। जब तक उनका शरीर में एनर्जी रहता है, जब तक वो वर्क करते हैं, पैसे कमाते हैं, तो लोग उनको रिस्पेक्ट देते। जैसे ही वो एज उनका ज़्यादा होने लगते, एजेड होने लगते, लोग उनको थोड़ा सा साइड करने लगते, साइड लाइन चलने लगते, उनको कहते अरे छोड़ो ना बुड्ढा का बात को, छोड़ो ना बुड्ढा का बात, कौन सुनते, ऐसे बकते रहते। तो इस तरह से वो लोग पावरलेस से डोमिनेटेड है, डिस्क्रिमिनेटेड। तो एजेड पीपल भी सोसाइटी में मार्जिनलाइज ग्रुप है। और ऐसे ही बहुत सारा माइनॉरिटी ग्रुप्स होगा इंडियन सोसाइटी में, वो माइनॉरिटी ग्रुप भी मार्जिनलाइज है। मार्जिन माइनॉरिटी कहने का मतलब नंबर में कम। जैसे कि इंडियन सोसाइटी में देखेंगे और रिलीजन का अकॉर्डिंग देखेंगे तो हिंदू रिलीजियस पीपल का नंबर बहुत ज़्यादा है तो मेजोरिटी में है, और मुस्लिम रिलीजन का पीपल का अगर संख्या देखेंगे वो कम है तो माइनॉरिटी हुआ। इसी तरह से क्रिश्चियन रिलीजन क्रिश्चियन रिलीजन को फॉलो करने वाले लोगों का नंबर देखेंगे वो भी कम है, वो भी माइनॉरिटी में। ऐसा बहुत सारा माइनॉरिटी ग्रुप भी होंगे, वो भी India में मार्जिनलाइज है। किंतु इसका मतलब ये नहीं है कि सभी मार्जिनलाइज ग्रुप जो है वो सॉरी सभी माइनॉरिटी ग्रुप जो है वो मार्जिनलाइज होगा। जैसे कि बात करेंगे India में पारसी लोग, ये लोग माइनॉरिटी है ही, माइनॉरिटी में ये लोग बहुत कम, मुस्लिम तो इनका कंपैरिजन में कुछ नहीं, मुस्लिम का संख्या तो बहुत अच्छा है, किंतु पारसी का बात करेंगे लोगों का जो संख्या बहुत ही कम है, किंतु ये माइनॉरिटी में तो है किंतु मार्जिनलाइज नहीं है। क्यों नहीं है? ये लोग तो बहुत बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट है, ठीक है। किंतु मार्जिनलाइज कब होगा? जब डोमिनेटेड होगा, डिस्क्रिमिनेटेड होगा, पावरलेस होगा, जिनका सोसाइटी में कोई इंपॉर्टेंट रोल नहीं रहता है, डिसीजन मेकिंग में उनका कोई रोल नहीं रहता है, और सोसाइटी का लोग जनरली इनको रिडिक्यूल करते हैं, इनका मजाक उड़ाते हैं, ठीक है, इनको डोमिनेट करते हैं और इसको सोसाइटी का मेन स्ट्रीम में इंक्लूड नहीं करते, इसको एक्सक्लूड करके चलते, इसको दरकिनार करते हैं, तो तब वो मार्जिनलाइज ग्रुप होता है। तो ओके, तो ये सभी मार्जिनलाइज ग्रुप था। तो मार्जिनलाइज ग्रुप का लिए, उनका बेटरमेंट के लिए गवर्नमेंट क्या क्या करते हैं उस चीज़ पर हम लोग कल डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही, तो चलते हैं, बाय बाय।